अस्सलाम वालेकुम, HTML, CSS के दूसरे टुटोरिल में आपको खुशामदीद कहता हूँ, इस टुटोरिल में हम ये देखेंगे के HTML की कोर्डिंग हम किस text editor में करें या किस software में करें, हम HTML की कोर्डिंग, CSS की कोर्डिंग, simple notepad में कर सकते हैं, notepad, यहाँ पर आप HTML की कोर्डिंग कर सकते हैं, जो भी कुछ आप कोर्डिंग है, आप यहाँ पर लिख सकते हैं, लेकिन मैं आपको recommend करूँगा कि आप notepad++ यूज़ करें, क्योंकि यहाँ पर आप देखें, यह सारी black and white है, और black and white पर काम करना कुछ मज़ा नहीं देता, सो अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि notepad++ इस तरह से download किया जाता है, आप google खोलें, यहाँ पर लिखें notepad++, enter, notepad++, ठीक यह आपकी एक links खोलाई हैं, यहाँ पर आप पहली link में क्लिक करें, यहाँ यहाँ पर आप देखें, left side पे download लिखा हुआ है, अब download पे क्लिक करें, अब एक और page खोलाएगा, और यहाँ पर लिखा हुआ होगा download, खोल रहा है, प्लीज वेट कीजिए, हाँ यह खोला है, यहाँ पर रहें download लिखावाई, जैसे ही आप download पे क्लिक करेंगे, तो यह notepad++ आप पास download हो जाएगा, मैं इस पर क्लिक नहीं कर रहा, क्योंकि मैंने already इसे download कर लिया है, notepad++ किस तरह से होगा, यह देखें, यह है आपका notepad++, आप यहाँ पर जो भी recording करेंगे, वो सारी यहाँ पर आएगी, और यह colorful होगा, और इसमें, simple notepad से कुछ ज्यादा features है, so guys, notepad++ पर हम अपनी HTML की recording अगरे tutorial में start करेंगे, so thank you for watching, please don't forget to subscribe,